आज वाराणसी में ओमप्रकाश राजभर जी हैं, अभी इनका क्या है आगे का प्लान हम ये जानना चाहेंगे। राजभर जी, 25 तारीख तक का अल्टीमेटम है सरकार को, तो अब क्या रणनीति बन रही, किस तरह से तैयारियां चल रही हैं?
देखिए, हम अपने अस्सी लोकसभा सीट पर अकेले चुनाव लड़ने के लिए हम अपना कार्यक्रम चला रहे हैं, अपने संगठन को मजबूत कर रहे हैं। देखिए, चुनावी जुमला है, ये बात साल भर पहले होती तो हम भी चुनावी जुमला नहीं कहते। चुनाव आता है तो बहुत से लुभावने बातें बजट में सरकार पेश करती है। जब पार्टियां अपना चुनावी घोषणा पत्र जारी करती हैं तो बहुत सी चीज़ें उसमें डाल देती हैं। ये बीजेपी सिर्फ वोट लेने के लिए भावना लोगों के सामने प्रस्तुत कर रही है कि लोग इस बात को समझें, हमारी सरकार बनावें अगर ये व्यवस्था चाहते हैं तब। मोहन भागवत जी भाजपा के नेताओं से बात करते हैं, उनके इशारे पर भाजपा के लोग काम करते हैं, ये तो जग जाहिर है। कल मोहन भागवत जी ने कहा कि एक साल का समय भाजपा को दिया जाए, मतलब भाजपा के पक्षधर हैं, ये उनकी बात से। उधर कह रहे हैं साधु संतों को कि आप चलो कार सेवा करो, आप संविधान को नहीं मानते। तो ये आपस में भावना भड़का के वोट लेने की कौन सी बात है?
मतलब बीजेपी कुछ कराने पर आमादा है आपका कहना?
देखिए, अमेरिका की खुफिया एजेंसी की भी एक खबर आई है, संसद में बयान दिया है वहाँ कि भारत में भावना भड़का करके दंगा कराने की भी योजना, दंगा भी हो सकता है, इस तरह का बयान अमेरिका से है। उसी की कड़ी में अब कार सेवा करने की क्या ज़रूरत है, धर्म संसद बैठाने की क्या ज़रूरत है? क्योंकि हम जानते हैं साधु संतों को कोई काम तो है नहीं, ये खेती बाड़ी तो करते नहीं, तो ये बैठ करके खाली जो है अपना कभी धर्म संसद करेंगे तो कभी कुछ करेंगे, कभी कार सेवा करेंगे। ये गांजा कहाँ से आ रहा है वहाँ इलाहाबाद में? इसकी जांच क्यों नहीं होती है? जब रोक लगी है तो ये गांजा वहाँ कैसे पहुँच रहा है? उनके लिए छूट है कि तुम पियो गांजा, धुआं करो। तो ये सब चीज़ें, गरीब के लिए कानून अलग, साधु महात्मा के लिए कानून अलग, अमीर के लिए कानून अलग। <coughs> देखिए, इलाहाबाद में जब ये हुआ कि अर्ध कुंभ लगेगा, फिर उसके बाद नाम रखा महाकुंभ, फिर उसके बाद हो गया कुंभ। तो उसी तरह ट्रेन का नाम बदलने से, नाम रखने से, योजना बना देने से कागज में नहीं होगा। जब तक ट्रैक, रेलवे का ट्रैक ठीक नहीं होगा और अधिकारी व्यवस्थित जिम्मेदारी नहीं होगी।